आजाईफा आवार्ड के फुल फॉर्म पर जरा ध्यान दिया International Indian Film Academy Award जब इंडियन हुआ तो फिर इंटरनेशनल क्या हुआ और जब इंटरनेशनल है ही तो बाकी देश के एक्टर एक्ट्रेस को क्यों नहीं मिलता ये आवार्ड Indian में भी सिर्फ Bollywood, South का कोई भी नहीं शाहरुक खान को Award भी दिया गया तो जवान फिल्म के लिए जबकि पठान फिल्म को इन्होंने ऐसा दिखाया था कि जैसे अभी तक का ये सर्वस्रेस्ट फिल्म है और जब सुने कि रानी मुखर जी को Best Film Actress का Award मिला है तो फिर मैं खोजने लगी कि आखिरासी कौन सी फिल्म आई है इसकी तब पता चला कि Mrs. Chatterjee vs Norway ऐसे नाम की कोई फिल्म आई है जिसमें रानी मुखर जी ने अभी नहीं किया है गजब का है ये International Award भी ऐसा फिल्म जिसका नाम तक नहीं पता लोगों को उसको Award मिल जाता है पहले हम सब को लगता था कि कितना बड़ा इवेंट है ये कितनी बड़ी बात है इतना बड़ा Award मिला है पर धीरे धीरे सब पता चल गया कि सब कुछ पैसे का खेल है और दिखावा है नाम International रख लेने से और इवेंट आबुधाबी में कर लेने से कोई Award International नहीं हो जाता बॉलिवोड के ही कई बड़े एक्टर ऐसे Award को लात मारते हैं और आसकार Award में जाने के लिए बेताब रहते हैं